दोस्तों, zoyaakhtar ने अपने भाई फरहान अख्तर और रितेश सिधवानी की प्रोडक्शन कंपनी excelentertainment के लिए बहुत सारे फिल्में डायरेक्ट की थी, जैसे कि लक बाय चांस, दिल धड़कने दो और ह्यूजली पॉपुलर जिंदगी ना मिलेगी दोबारा। इधर reemakagti, जो कि excelentertainment के लगभग हर एक प्रोजेक्ट के साथ इन्वॉल्व थी, उन्होंने भी एक्सेल के लिए फिल्में बनाई, जैसे कि हनीमून ट्रैवल्स प्राइवेट लिमिटेड और तलाश। इन दोनों ने 2016 में अपना अलग प्रोडक्शन कंपनी स्टार्ट किया, जिसका नाम था tiger baby films. Tiger baby films का पहला हिंदी फिल्म था गली बॉय, जो कि 2019 में रिलीज हुई थी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट रही। उसी साल ओटीटी प्लेटफॉर्म में उन्होंने अपनी पहली web series made in heaven release किया था, जिसमें अर्जुन माथुर और शोभिता धुलीपाला ने वेडिंग प्लानर्स का रोल प्ले किया था। Sonakshi Sinha, vijayverma और gulshandeviah स्टारर सीरीज dahaad, जो कि ओटीटी में लगभग दो हफ्ते पहले रिलीज हुई है, यह tigerbaby फिल्म्स की दूसरी सीरीज है। ये क्राइम थ्रिलर है जहां पे Rajasthan के छोटे से शहर Mandwa में एक serial killer लगभग 27 लड़कियों को अगवा कर लेता है और उन्हें मार देता है। Sonakshi Sinha, sohamshah और gulshandeviah पुलिस ऑफिसर्स के रोल प्ले करते हैं, जिनको ये केस मिली है और वो कैसे केस सॉल्व करते हैं, इसी पे आधारित है ये कहानी। किलर का रोल प्ले कर रहे हैं vijayverma और सीरीज में उनकी आइडेंटिटी पहले से ही ऑडियंस को बताई जाती है और हमें पता होता है कि वही किलर है। ये सीरीज एक हू डन इट से ज्यादा हाउ डन इट है, जहां पे हमें पता तो होता है कि किलर कौन है, लेकिन उसका मोटिव क्या है और वो कैसे लोगों को मार रहा है, यही है कहानी। ये सीरीज क्राइम के साथ साथ इंडिया में अभी भी चलने वाली gender discrimination और caste discrimination पे एक स्टेटमेंट है। पुलिस ऑफिसर होने के बावजूद भी Sonakshi Sinha के कैरेक्टर को बहुत सारे लोगों के घर में अपने कास्ट की वजह से एंट्री नहीं मिलती। गरीब माँ बाप दहेज की वजह से अपनी बेटी की शादी अच्छे घर में नहीं करा पाते और जब उनकी लड़की किसी के साथ भाग जाती है तो एक तरह से वो रिलीव्ड होते हैं और कई तो पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट भी नहीं दर्ज करवाते। सीरीज में क्राइम के साथ सोसाइटी में प्रिवेलेंट discrimination और स्टीरियोटाइप्स पे भी फोकस किया गया है और इस वजह से ये सीरीज बाकी क्राइम सीरीज से बिल्कुल हटके है और बहुत ही बेहतरीन बनाई गई है। परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो Sonakshi Sinha, जिनको अपने पूरे करियर में शायद सबसे अच्छा रोल मिला है, उन्होंने इस रोल को अपना 100% दिया है। उन्होंने इतना अच्छा काम किया है कि सब इंस्पेक्टर अंजलि भाटी के रोल में आप किसी और को इमेजिन भी नहीं कर सकते। प्रमोशन के लिए हायर ऑफिसर्स की जी हजूरी करते हुए सब इंस्पेक्टर के रोल में sohamshah भी बहुत अच्छे हैं। लेकिन मेरे लिए इस सीरीज के दो स्टैंड आउट परफॉर्मेंसेज हैं vijayverma और gulshandeviah का। gulshandeviah हायर ऑफिसर्स और मिनिस्ट्री से झूठी केस बनाने के दबाव से जूझते हुए ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर के रोल में ब्रिलियंट है। पुलिस ऑफिसर के साथ साथ वो एक कंसर्न्ड पिता भी है जो अपने बच्चों की अच्छी एडुकेशन और परवरिश चाहते हैं। gulshandeviah ने अपना रोल बहुत ही अच्छी तरह से निभाया और हमें आशा है कि फ्यूचर में हम उनको और भी बेहतरीन रोल्स में देखेंगे। लेकिन शो का स्टार है vijayverma और एक कोल्ड ब्लडेड साइकोपैथ किलर के रोल में वो फैंटास्टिक है।
शो उनकी परफॉर्मेंस पे बेस्ड था और कोई भी गलत एक्टिंग नोट पूरे शो को इम्पैक्ट कर सकता था। लेकिन एक बहुत ही आम दिखने वाला कॉलेज प्रोफेसर जो कि एक क्रीपी साइकोपैथ किलर है, इस रोल में vijayverma शो को अलग ही लेवल पे ले जाते हैं। dahaad में reemakagti और zoyaakhtar की राइटिंग उम्दा है और एडिटिंग क्रिस्प है, पर मुझे लगा एंडिंग थोड़ा बेटर हो सकता था और एंडिंग थोड़ी जल्दबाजी में लिखी गई थी। ऑल इन ऑल dahaad एक बहुत अच्छी क्राइम थ्रिलर है और इस साल रिलीज होने वाली one of the best web series है।